हेलो स्टूडेंट्स, अब हम बात करते हैं हमारे तीसरे क्वेश्चन की तरफ, जो हमारा इक्वेटोरियल पोजीशन है, या इसको कई बार एग्जाम में ब्रॉड साइड ऑन पोजीशन भी बोला जाता है। यहाँ पर हमने हमारा डाइपोल लिया है, यहाँ पर प्लस क्यू चार्ज, यहाँ पर माइनस क्यू। इसका जो सेंटर पॉइंट है वो है ओ, इतनी डिस्टेंस हो जाएगी आपकी एल, ये भी डिस्टेंस हो जाएगी एल, और टोटल डिस्टेंस हो जाएगी हमारी टू एल। यहाँ पर इस सेंटर से इस पॉइंट जिसके ऊपर हमें इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी है, जब वो 90 डिग्री पे होता है तो हम उसे इक्वेटोरियल पोजीशन कहते हैं। यहाँ पर एक पॉइंट पी है जिसके ऊपर हमें इंटेंसिटी फाइंड करनी है, और जब मैं इसके अंदर पाइथागोरस थ्योरम लगाऊंगा तो ये जो डिस्टेंस आएगी वो R square plus L square का रूट हो जाएगी। अब हम देख रहे हैं जो पॉइंट पी के ऊपर इंटेंसिटी आ रही है उसकी एक डायरेक्शन इधर है ई वन और एक इधर है ई टू। जब इन दोनों को मैं रिजॉल्व करूँगा तो ये हो जाएगा ई वन कॉस थीटा और ये हो जाएगा ई टू कॉस थीटा। तो पहले हम जो है ई वन ई टू की वैल्यू निकालते हैं। तो जैसा कि हमें पता है <clears throat> जो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी आएगी, electric field intensity at point P, at point P due to plus Q charge at A, plus Q charge at A, वो आएगी हमारी E one is equal to K Q upon में ए पी स्क्वायर। अब यहाँ पर देखिए जो ए पी की वैल्यू है वो है under root R square plus L square, तो यहाँ पर मैं पुट कर दूंगा के क्यू अपॉन में under root R square plus L square की पावर टू। यहाँ पे टू से रूट क्या हो जाएगा हमारा, कैंसिल हो जाएगा। सिमिलरली जब हम ई टू की वैल्यू निकालेंगे तो यहाँ पर भी जो, अ, बी पी स्क्वायर है वो भी under root R square plus L square है, तो अगेन यहाँ पर स्क्वायर से रूट कैंसिल हो जाएगा। तो हमारे पास जो ई टू की वैल्यू आएगी that is E two is equal to K Q upon में under root R square plus L square का होल स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ पर भी स्क्वायर से रूट कैंसिल हो जाएगा तो हमारे पास बचेगा के क्यू अपॉन में R square plus L square. अब देखिए यहाँ पर जो दोनों वैल्यू आ रही है वो इक्वल आ रही है, मतलब ई वन और ई टू दोनों आपस में बराबर है। अब हमें इसके ऊपर निकालना है नेट इंटेंसिटी, तो नेट इंटेंसिटी हो जाएगी हमारी E one plus cos theta plus E two cos theta, तो ई हमारा हो जाएगा E one cos theta plus E two cos theta. E one और ई टू दोनों आपस में इक्वल है तो यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास two E one cos theta. हमने ई टू की जगह पर भी ई वन रख दिया और फिर दोनों को ऐड कर दिया है तो हमारे पास हो जाएगा two E one cos theta. तो ये हमारा ई एज इट इज़ रहेगा। ई वन की वैल्यू जो थी वो थी हमारी K Q upon R square plus L square, और जब हम कॉस थीटा निकालेंगे तो हमें पता है कॉस थीटा होता है बेस अपॉन हाइपोटेनियस, तो कॉस थीटा की वैल्यू यहाँ पर हो जाएगी L upon under root R square plus L square.
अब <clears throat> जब यहाँ पर हम आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर देखिए टू क्यू एल इसको हम साथ में ले लेंगे तो ये हमारा हो जाएगा के इंटू में टू क्यू एल अपॉन में। देखिए यहाँ पर इस पूरे की पावर वन है, इसकी पावर वन बाई टू है तो one plus one by two यहाँ पर रहता है हमारा थ्री बाई टू। तो ये हो जाएगा R square plus L square की पावर थ्री बाई टू। यहाँ पर जो एल की वैल्यू है वो बहुत बहुत छोटी है आर से तो एल स्क्वायर यहाँ पर हो जाएगा ज़ीरो तो ई इज इक्वल टू हो जाएगा के पी अपॉन में आर स्क्वायर की पावर थ्री बाई टू। यहाँ टू से टू कैंसिल हो जाएगा तो जो नेट इंटेंसिटी बचेगी वो हमारे पास बचेगी K P by R cube. यही हमारा फाइनल एक्सप्रेशन है और आप चाहो तो एक एक ही जगह पर one upon four pi epsilon naught रख सकते हैं। Thank you for watching.